हेलो फ्रेंज आज मेरा वीडियो है बैटरी चार्जिंग के बारे में आप लोग वास में बताने वाला हो बैटरी कैसे चार्जिंग करता है हम लोग ये बाद चार्जिंग मेशिन भी है बैटरी भी है और बैटरी को चार्जिंग करते हैं क्या क्या ध्यान में रखना परता ह वह भी आप लोगों के आस बताने वाला हो आप लोग वीडियो को देखते रहिए और साथ में साब्सक्राइब कर डीजिए लाइक कर डीजिए ताकि आप लोगों के साथ में जुरा रह सको और अगले वीडियो आगले कोई भी टेकनिकल वीडियो के लिए आप लोगों के यह रहे है उपर अप निशे अन और यह है बैटरी का MCB जो लोट जाधा होने से काटोफ हो जाता है और इधर है मेन है यह भी का से नाव करता है इसको ऐं कर के लखना है चालज करते वक्त यह है क्राश कॉन्ट्रूल है इसमें बैटरी का कितना वेतरी है उसका साफ है है मान लेजिए 5 भैटरी ए तो 5 चार वेटरी 4 और 3 में है तो 3,2 है तो 2 और एक बैटरी है तो 1 में लगा के इसको set किया जाता है और यह है fine control यह जो बैटरी का charging mp-r को कॉन्टूर करते है अभी एक बैटरी charging में लगा के रखा हुआ है यह लेकिए एक में डाला हुआ है और बैटरी का ये माइनास और प्लास है माइनास का ये माइनास में निगेटिव में जाएगा कानेक्शन और ये पोजिटिव वाला है ये बैटरी में पोजिटिव में लगेगा यह देखिए positive इसमें नीचे positive का symbol है यह positive और इधर है negative यह देखिए positive और यह वाला है negative इसी हिसाब से बैटरी को machine के साथ connection करना है और हमारे पास में है यह तीन बैटरी जो आप दोगों को बताएंगे तीनों को एक साथ में कैसे चार्ज करना है यह देखिए पेरेलल वाइस में एक लाइन में सभी को सभी बैटरी को रखा हुआ है सबसे पहले इसमें distil water check करना है सभी compartment को चेक करना है बैतरी का इसमें distil water है की नहीं है अगर इसमें distil water कम है तो इसमें थोड़ा आप distil water bottle लेके उसमें से distil water का पानी टोपाप कर सकते है इसे सभी को चेक करना है, सभी बितरी को चार्ज करने से पहले यह देखिए, एक एक करके चेक कर रहे हैं, यह देखिए, यहां में कुछ सिम्बल है, यह है ग्रिन और बिज में हुआइट, और है लास्ट में है रेड, जब रेड होगा तो इसमें डिस्टिल वाटर नहीं है, खतम हो गया है, इसमें आपको वो सिम्बल दिखाए देगा, ग्रिन है तो बेटरी फूल चार्ज में है, यहां ग्रिन सिम्बल दिखाए देगा, वाज सिम्बल में बेटरी को चार्ज करना है, और रेड में डिस्टिल वाटर पकांदिस्टिल वाटर डालना है तो का अभी раст कर ने के लिए इस एक सबुत का जोर दिया है यह पॉजड़ीब से हम लोग reactives में डाल रहे हैं दूसरा है धकिये यह पॉजड़ीब है और इस से दाल सैको को JEुआ और दूसरा में भी पोजेटिव से लेके जो टिस्वी नगल बेतरी है उसको निगेटिव में डालना है एसे एसे ही प्यार करना है इसको जोईन करना है तीनों बेतर को एक साथ और ये निगेटिव पॉइंट रह गया है इसमें निगेटिव वायर को कनेक करना है और इधर रह ग यह पॉजिटिव कनेक्शन है इसमें से पॉजिटिव का वायर निकला हुआ है इसको हम बैटरी के पॉजिटिव में लगाएंगे यह जो वायर है इसको कभी भी निगेटिव में नहीं डालना है पॉजिटिव बला वायर पॉजिटिव में लगेगा इसको हमेशा ध्यान रखना है लगाते वक्त पोजेटिव तो पोजेटिव इसके बाद रह गया निगेटिव पाला कनेक्शन यह लगाएंगे इसको अच्छा से जोड देना है यह देखिए हम लोग कनेक्शन कर दिया है इसको कॉम्प्रिटली यह बेटरी का निगेटिव पोजेटिव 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 पो अब इसको चार्ज करना है मेंशिन अन करके और चार्ज का सेटिंग करना है यह तीन बैटरी है हम लोग आप दिया है और यह में स्विछ न कर दिया है हम लोग यह उपर जो बैटरी का स्विश है वो अन है एंसी भी यह देखिए एंप्यार डो में डाला हुआ है पाइन कोंट्रोल यह इसको हम लोग कीन में भी डाल सकते है चाल में भी डाल सकते है लोड के हिसाब से अभी आम लोग का बैटरी चार्च हो रहा है और जब फुल चार्च हो जाएगा इसमें ग्रीन सिग्नेल दिखाए देगा अभी यहां से देखेंगे ग्रीन सिग्नेल है अभी इसमें वाइट सिग्नेल आ रहा है क्योंकि बैटरी चार्च नहीं है सभी में वाइट सिग्नेल आ रहा है अभी बैटरी चार्ज फतम हो चुका है और इसको अभी फुल चार्ज होने के लिए आध से 12 घंता लगेगा अगर आप सामको 2-3 बजे चार्ज में लगा दिया तो सुबह तक हो जाता है फुल चार्ज अभी इसको चार्ज होने देते है तो फ्रेंज आप लोगों ने देखा बैटरी कैसे चार्ज होता है वीडियो को आप लोग लाइक कर डिजिए सब्सक्राइब कर डिजिए और आप लोग का प्यार साहिए बस इतना ही मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में ओके बाई